Hindi में एक कहावत है कि नकल में अकल की ज़रूरत पड़ती है। अगर आप लोग मालदीव्स की नकल करेंगे तो जिस तरीके से मालदीव डूबा है, उसी तरीके से आप लोग भी डूब जाएँगे। मालदीव ने इंडिया आउट का Campaign चलाया था चाइना के इन्फ्लुएंस में आकर, और उसकी चोट इतनी गहरी थी कि मोहम्मद मोइजू को यह पता लग गया था कि मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी है। लेकिन अब उसी राह पर बांग्लादेश निकल पड़ा है। मतलब हम भी डूबेंगे सनम, तुम्हें तुम्हें भी ले डूबेंगे। तो बांग्लादेश के अंदर हाल ही में इंडिया आउट का Campaign अभी बहुत ज़ोर शोर पर है, लेकिन क्या वहाँ पर भी चाइना के इन्फ्लुएंस में ही ऐसा हो रहा है, या फिर वहाँ की डोमेस्टिक जो पॉलिटिक्स है उसके कारण भारत के खिलाफ ये पूरा का पूरा Campaign चल रहा है, उसके बारे में हम लोग समझेंगे। आप लोग को पता होगा कि 8 जनवरी 2024 को Sheikh Hasina चौथे टर्म के लिए बांग्लादेश की प्रधानमंत्री बनी थी। बांग्लादेश के अंदर बारहवें संसदीय चुनाव हुए थे, लेकिन Sheikh Hasina के लिए ये जो पद संभालना है ये बड़ा भारी अभी साबित हो रहा है। वो इसलिए हो रहा है क्योंकि Sheikh Hasina के ऊपर ये आरोप लग रहा है कि इस बार इन्होंने जो चुनाव जीता है वो कहीं ना कहीं भारत के सपोर्ट से जीता है और भारत ने इस भ्रष्टाचार को करने के अंदर बांग्लादेश की हेल्प की है, मतलब Sheikh Hasina की हेल्प की है। ऐसा मानना है बांग्लादेश की विपक्षी पार्टियों का, जिसका नाम है बीएनपी, बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी। और वो बीएनपी का कहना यह भी है कि कहीं ना कहीं ये जो इलेक्शंस हुए हैं, इस इलेक्शन के अंदर भ्रष्टाचार भी हुआ है। चलिए समझते हैं कि आखिरकार सुर्खी के अंदर क्या चल रहा है। Sheikh Hasina ने हाल ही के अंदर यह कहा था बीएनपी पार्टी वालों से कि अगर आप इंडिया के जो प्रोडक्ट्स हैं इनको boycott कर रहे हैं तो अपने घर में जाइए, आपके घर की जो महिलाएँ हैं उनसे ये कहिए कि आपके घर की महिलाएँ जो साड़ी पहनती हैं पहले उनको जलाइए, क्योंकि वो भी कहीं ना कहीं इंडिया से ही इंडिया से ही जो है वो बांग्लादेश के अंदर सप्लाई होती है। On boycott Indian products campaign जो है ये काफी लंबे समय से चल रहा है, लेकिन हाल ही के अंदर इसने जब तूल पकड़ा जनवरी 2024 में, जब Sheikh Hasina बांग्लादेश की प्रधानमंत्री बनती है। यही नहीं, अगर हम लोग दूसरी तरफ देखें तो भारत का जो प्याज है, अनियन है, इसको लेकर भी कहीं ना कहीं कंट्रोवर्सी क्रिएट हो चुकी है। Indian onions in simmering boycott pot of Bangladesh, मतलब बांग्लादेश जो है वो प्याज का भी जो है अब boycott करने लग गया है। चलिए, आप लोग हमारे 75 डेज हार्ड चैलेंज के साथ में जुड़ सकते हैं। 75 टेक्निक्स आप लोग को बताई गई हैं। मेरा कहना यह है कि आप लोग अपनी लाइफ के अंदर एक बार इस चैलेंज को लीजिएगा, आपकी लाइफ वाकई में ड्रास्टिकली चेंज होगी। अगर आप लोग को लगता है कि आप लोग अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं अपने एग्जाम्स के अंदर, कंसंट्रेट, फोकस, क्लियर थिंकिंग आपके पास में नहीं है, तो you must join 75 days hard challenge. आप लोगों को कूपन कोड चैलेंज यूज करना है, जिससे डिस्काउंटेड प्राइस में आप लोगों के लिए अवेलेबल हो जाएगा।
चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन को। पहले मैं रूट कॉज आप लोग को बताता हूं कि हुआ क्या है। आप लोगों को शेख मुजीबुर रहमान का नाम पता होगा। शेख मुजीबुर रहमान को बांग्लादेश का मुक्तिदाता कहा जाता है, the father of nation Bangladesh के लिए कहा जाता है, जिन्होंने 1971 के अंदर बांग्लादेश को आजाद कराया था पाकिस्तान से, और उस समय भारत के अंदर इंदिरा गांधी ने काफी सपोर्ट किया था। लेकिन उनको क्या पता था कि 15 अगस्त को 1975 में शेख मुजीबुर रहमान की हत्या कर दी जाएगी, और वो हत्या करने वाले सेना के एक डिक्टेटर, उनको माना जाता है जियाउल हक, उनको हम लोग कहते हैं, उनके द्वारा हत्या कर दी जाती है शेख मुजीबुर रहमान की। अब ये जो सेना के डिक्टेटर है, इनका ही एक बेटा है ताहिर खान, जो कि बांग्लादेश, बांग्लादेश का रहने वाला है, लेकिन रहता कहां पर है? वो रहता है यूके के अंदर, ठीक है। अब वो बेसिकली क्या करता है कि बांग्लादेश के अंदर इंडिया आउट के Campaign को शुरू करता है, लेकिन इनडायरेक्टली तरीके से। बांग्लादेश का एक मीडिया हाउस है रिवोल्ट, वहां पर एक न्यूज फ्लैश होती है कि इंडिया जो है वो बांग्लादेश के साथ में नहीं है। ऐसी न्यूज फ्लैश होना शुरू होती है और हैशटैग इंडिया आउट का Campaign वहां से शुरू होता है। वो कहीं ना कहीं बांग्लादेश की विपक्षी पार्टी बीएनपी के द्वारा समर्थित था। बीएनपी की फुल फॉर्म है बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी, जो कि कहीं ना कहीं ये चाहती है कि Sheikh Hasina अपने पद से वहां से हट जाए, क्योंकि Sheikh Hasina ने इस चुनाव को भ्रष्टाचार से और भारत के हेल्प से जीता है। ये ऐसा कोशिश कर रहे थे, मतलब ताहिर खान जो कि रहते हैं यूके के अंदर, उन्होंने कहा कि जिस तरीके से मालदीव ने इंडिया आउट का Campaign चलाया है, हम भी वैसा ही Campaign जो है वो चलाएंगे। और वो Campaign इतना आगे बढ़ चुका है कि अभी हम लोग मार्च के अंदर सेशन को देख रहे हैं, ये बहुत हद तक तूल पकड़ चुका है। यहां पर हम लोग देख सकते हैं कि आखिरकार इस इंपैक्ट का बांग्लादेश के ऊपर क्या असर पड़ेगा। इंपैक्ट को अगर हम लोग देखें Economic प्रोस्पेक्टिव से, तो वो तो आगे हम लोग देखने वाले हैं कि बांग्लादेश को कैसे आर्थिक स्तर पर नुकसान होने वाला है। लेकिन पॉलिटिकल अगर हम लोग देखें तो बांग्लादेश का जो कॉन्स्टिट्यूशन है, इसमें लगभग 13 टू 14 अमेंडमेंट्स अमेंडमेंट्स हो चुके हैं। अगर वहां पर ज्यादा अमेंडमेंट्स होंगे तो पॉलिटिकली वहां की जनता के लिए ठीक बात नहीं होगी, क्योंकि डेमोक्रेसी पर विश्वास सबसे बड़ी चीज होती है। अगर बार बार आप देश के जो नेता हैं उनके ऊपर सवाल निशान खड़े करेंगे तो वहां की जो रहने वाली जनता है वो भी कहीं ना कहीं ये सोचने लगेगी कहीं ना कहीं हमारा जो नेता है वो वाकई में भ्रष्टाचारी तो नहीं है, करप्शन के केस तो उसके ऊपर नहीं है, तो वहां का जो डेमोक्रेसी है वो कहीं ना कहीं खतरे में आ सकती है। इकोनॉमिकली कैसे बांग्लादेश पीछे हट सकता है वो हम लोग आगे देखने वाले हैं। ये जो व्यक्ति आप लोग देख रहे हैं यह है पिनाकी भट्टाचार्य।
ये पेशे से डॉक्टर है, बांग्लादेशी है, लेकिन आउट ऑफ बांग्लादेश रहता है। पिनाकी भट्टाचार्य वो पहला व्यक्ति था जिसने बांग्लादेश से बाहर रहने के बाद ही इंडिया आउट का Campaign बांग्लादेश के अंदर चलाया था और वहाँ पर कई मीडिया हाउस को सपोर्ट किया था इस Campaign को चलाने के अंदर। ये बेसिकली बीएनपी जो पार्टी है इसको सपोर्ट करने वाला है, जो कि Sheikh Hasina की विपक्षी पार्टी है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। ये जो व्यक्ति है इसने उस समय भी कमेंट किया था जिस समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गए थे लक्षद्वीप के अंदर और वहाँ पर स्कूबा डाइविंग की थी, और उस समय इन्होंने यानी कि ये पिनाकी भट्टाचार्य जो है इन्होंने ट्वीट किया था और इसको क्रिटिसाइज भी किया था। तो पिनाकी भट्टाचार्य वो पहला व्यक्ति था जिसने इंडिया आउट Campaign को चलाया था और उसके बाद में कई सारे जो वहाँ के आम लोग हैं वो इनसे इन्फ्लुएंस होकर इंडिया आउट की Campaign चलाते हैं। लेकिन भारत को वहाँ से निकालने के अंदर बांग्लादेश का फायदा है कि नुकसान है, उसको हम लोग समझने वाले हैं। 17 जनवरी 2024 को सोशल मीडिया के जरिए Campaign की शुरुआत हुई, क्योंकि याद रखिए कि 8 जनवरी 2024 को Sheikh Hasina चुनाव जीतकर वहाँ के प्रधानमंत्री बनती है फोर्थ टर्म के लिए। इंडियन ब्रांड्स और सर्विसेज के boycott की वहाँ पर अपील की गई। बांग्लादेश जातीय दल और लिबरेशन डेमोक्रेटिक पार्टी जो है इसके अंदर शामिल थी। आम चुनाव के दौरान कुछ एक्टिविस्ट ग्रुप ने इस Campaign को शुरू किया था। बांग्लादेश की 12 पॉलिटिकल पार्टीज ने Campaign को सपोर्ट भी किया था। यही स्थिति हम लोग भारत के अंदर भी देख सकते हैं। भारत के अंदर अभी बीजेपी मेजोरिटी के अंदर है, जबकि जो विपक्षी पार्टियाँ हैं वो सब एकजुट होकर नई पार्टी को जन्म देती हैं, वो है इंडिया। ठीक है, तो वैसे ही बांग्लादेश के अंदर भी है कि ये सारी पार्टियाँ एकजुट होती हैं और इंडिया आउट जो Campaign है इसको सपोर्ट करती हैं। ढाका में 24 फरवरी को पॉलिटिकल पार्टीज ने इस सपोर्ट रैली के अंदर जो है वो भी पार्टिसिपेट किया था। अच्छा, यहाँ पर देखिए, अगर हम लोग अनियंस की बात करें तो भारत जो है वो अनियंस एक्सपोर्ट करता है बांग्लादेश को, लेकिन बांग्लादेश आखिरकार चाहता क्या है अनियंस को लेकर। यहाँ पर अगर हम लोग इस आर्टिकल को देखते हैं कि India's gift of onions ahead of Ramzan, Ramzan और ईद के अंदर ये जो अनियन है इसकी मात्रा काफी बढ़ जाती है, डिमांड काफी इंक्रीज होती है। और यही नहीं, शुगर है, डेट्स है, ग्राम है और अनियन जो है इनकी डिमांडिंग और इंक्रीज हो जाती है। इंक्रीज होने का कारण क्या है कि आखिरकार बांग्लादेश इस, ये जो प्रीफर करता है किसको, अनियंस को, ये प्रीफर करता क्यों है? बेसिकली भारत से जो अनियंस होते हैं उनकी क्वालिटी बहुत बेहतर होती है, लोअर ट्रांसपोर्ट कॉस्ट होती है, कम यानी कि सस्ता पड़ता है, क्वालिटी अच्छी अच्छी होती है इंडियन जो अनियंस है उनकी, इसलिए बांग्लादेश जो है इसको इंपोर्ट करता है। तो केवल अनियंस की बात नहीं है, हम लोग शुगर की बात करें, हम लोग कॉस्मेटिक्स की बात करें, हम लोग टूरिज्म की बात करें, हम लोग एजुकेशन की बात करें, हर चीज जो है उसके अंदर भारत बांग्लादेश को सपोर्ट करता है। ठीक है, अच्छा, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि इंडिया और बांग्लादेश के बीच में एक्सपोर्ट और इंपोर्ट में आप लोग को दिखाना चाहता हूँ।
कि इंडिया एक्सपोर्ट टू बांग्लादेश मतलब बेसिकली इंडिया एक्सपोर्ट करता है बांग्लादेश को 13.8 बिलियन डॉलर, जबकि बांग्लादेश का टोटल जो इंपोर्ट है वो कितना है? मतलब हम लोग ये कह सकते हैं कि इंडिया टोटल एक्सपोर्ट जो है वो कितना है? 468 बिलियन है। तो 468 बिलियन इंडिया का टोटल एक्सपोर्ट है, उसमें से 13.8 बिलियन जो है वो बांग्लादेश के अंदर होता है। ये टोटल एक्सपोर्ट का तीन प्रतिशत यहाँ पर हम लोग काउंट कर सकते हैं। मतलब हम लोग कोई ज़्यादा खासा जो है वो एक्सपोर्ट नहीं करते हैं बांग्लादेश के अंदर। लेकिन बांग्लादेश जो टोटल इंपोर्ट करता है 82.7 बिलियन डॉलर, इसका 13.8 बिलियन डॉलर जो है वो भारत से इंपोर्ट किया जाता है। तो यहाँ पर भारत जो है वो बांग्लादेश को सपोर्ट करता है इन टर्म्स ऑफ़ इंपोर्ट के अंदर वो है 16.7 परसेंट। मतलब बांग्लादेश जो है उसको वाकई में भारत की ज़रूरत है। हम लोग ये कह सकते हैं कि अगर आज ये एक्सपोर्ट बंद हो जाए भारत की तरफ़ से तो कॉस्मेटिक इंडस्ट्री है, वहाँ की फ़ूड ग्रेन इंडस्ट्री जो है वो खतरे के अंदर आ सकती है और खास तौर पर बांग्लादेश की इकोनॉमी जो है वो भी खतरे में आ सकती है। तो भारत और बांग्लादेश के बीच में कई सारे ट्रेड एग्रीमेंट जो है वो भी हो रखे हैं, लेकिन अगर वाकई में बांग्लादेश ने इंडिया आउट का Campaign चलाया तो उसको लेकर हम लोग ये कह सकते हैं कि बांग्लादेश की इकोनॉमी जो है वही डाउन जाएगी। अगर इन टर्म्स ऑफ़ हम लोग टूरिज्म की बात करें तो बांग्लादेश में घूमने और काम करने जाने वालों में भारतीयों की संख्या सबसे ज़्यादा है। ऑफिशियल आंकड़ों के मुताबिक 2023 में 1.7 लाख विदेशी सैलानी बांग्लादेश पहुँचे थे। इनमें सैंतीस हज़ार से ज़्यादा सिर्फ़ भारतीय थे। बड़ी संख्या में भारत भारत बांग्लादेश में जो भी वो है, वो काम कर रहे हैं। बांग्लादेश भी भारत की कमाई का एक बड़ा ज़रिया है। लाखों बांग्लादेशी मेडिकल सुविधाओं और घूमने फिरने के लिए हर साल जो है वो भी भारत में पहुँचते हैं। मतलब ये टूरिज्म जो है वो दोनों देशों की तरफ़ से है। लेकिन अगर इंडिया आउट का Campaign बांग्लादेश की विपक्षी पार्टी यूँ ही चलाते रही तो in terms of economy, in terms of political Bangladesh को काफ़ी नुकसान होने वाला है। इसका एग्ज़ाम्पल है मालदीव्स। मालदीव्स के अंदर आज वहाँ की जो जनता है वही उनसे नाखुश है कि आपने एक पड़ोसी को खो दिया है जो कि भारत था। भारत ज्योग्राफी की ज्योग्राफिकल पॉइंट ऑफ़ व्यू से देखें तो भारत जो है वो डोमिनेट करता है इंडियन ओशियन के अंदर। अगर बांग्लादेश वाकई में अच्छा पड़ोसी बनाना चाहता है भारत को तो ये उसको मानना पड़ेगा कि कहीं ना कहीं आपको चाइना को आउट करना पड़ेगा, तब भारत जो है वो आपका साथ देगा। बांग्लादेश की स्थिति देखकर यह लग रहा है कि कहीं ना कहीं चाइना का इंफ्लुएंस जो है वो बांग्लादेश की विपक्षी पार्टियों पर हो रहा है, जैसा कि मालदीव के अंदर हुआ था। आगे आने वाले रिजल्ट्स यही दिखाएँगे कि कहीं ना कहीं चाइना जो है वो इनडायरेक्टली इंफ्लुएंस यहाँ पर कर रहा है बांग्लादेश के अंदर। यही रिज़ल्ट जो है वो आगे देखने को हमको मिलने वाले हैं। चलिए, आप हमारे 75 डेज़ हार्ड चैलेंज को ज्वाइन कर सकते हैं। 75 टेक्निक्स आप लोग को बताई जाएँगे कि आप लोग पोर्नोग्राफी से या फिर अपनी रियल जो लाइफ है इसके अंदर बहुत इंप्रूव एनहेंस कैसे कर सकते हैं, क्योंकि हमने इसके अंदर 75 रियल लाइफ स्टोरीज को भी कवर किया है। तो आप लोगों को एक बार ज़रूर इसको ज्वाइन करना चाहिए और 75 डेज़ का हार्ड चैलेंज ज़रूर कंप्लीट करना चाहिए। इससे आपकी विल पावर जो है वो काफ़ी इंक्रीज हो जाएगी। आप लोग को टेलीग्राम चैनल दीपक इंदौरा ऑफिशियल ज़रूर ज्वाइन कर लेना है। मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक धन्यवाद। थैंक यू, जय हिंद।